हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि म्रत्यु प्रमाण पत्र कैसे बनाया जाता है। दोस्तों, काफ़ी समस्या होती है कि जब अपन आपकी अपनी पुरानी ज़मीन अभी भी आपके बाप दादा यानी जो दादा के नाम पर बोल रही है और उनका म्रत्यु प्रमाण पत्र नहीं बना है तो आप उसे कैसे आवेदन करेंगे online? और मान लीजिए कोई नया है तो भी उसका आवेदन कैसे करना है, तो दोनों दोनों की प्रक्रिया सेम है। पूरी प्रक्रिया मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे आप आवेदन कर सकते हैं और पंद्रह दिन में अंदर अंदर आपको कैसे आपका म्रत्यु प्रमाण पत्र मिल जाएगा। तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में दूंगा। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को नहीं दबाया तो बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। इससे कोई भी हमारा नया वीडियो अपलोड होगा तो सबसे पहले उसकी जानकारी आपको मिलेगी। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक व शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों, मैं आपका ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करते हुए आपको वीडियो की ओर ले जाता हूँ। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक म्रत्यु प्रमाण पत्र कैसे बनाएं।
सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से पहचान एप्लीकेशन डाउनलोड कर देनी है दोस्तों। दोस्तों आपने अगर जन्म प्रमाण पत्र कैसे बनाना है वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और ऊपर आई बटन में लिंक है। दोस्तों यहाँ पर online अप्लाई पर आवेदन करेंगे, यहाँ से टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपको म्रत्यु प्रमाण पत्र बनाना है तो हम म्रत्यु प्रमाण पत्र के ऊपर क्लिक करेंगे, डेथ के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में दोनों में चाहिए आपको, जिस पे जिस भी लैंग्वेज में चाहिए वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हमें दोनों में चाहिए, दोनों बोथ पर क्लिक कर दूँ और यहाँ पर दिनांक डाल देनी है, मृत्यु की दिनांक, जो भी मृतक की दिनांक है वो डाल देनी, जन यहाँ पर लिंग डाल देना, स्त्री या पुरुष है। यहाँ पर मृतक का नाम हिंदी और इंग्लिश में दर्ज कर देना। दोस्तों ध्यान रहे, इंग्लिश में अंग्रेजी में नाम है जो पूरा है जो कैपिटल अक्षर में डालना है, स्मॉल लेटर में नहीं डालना है। दोस्तों यहाँ पर मृतक का आधार नंबर डाल देंगे। दोस्तों यहाँ पर मृतक का आधार आधार के हिसाब से ही यहाँ पर नेम और स्पेलिंग हिंदी और इंग्लिश में सेम डालना है, अन्यथा यहाँ पर आधार नंबर वेरीफाई नहीं होगा। दोस्तों यहाँ पर मृतक के पिता का नाम डालना है हिंदी और अंग्रेजी में दोनों में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों ई मित्रा से रिलेटेड एवं मोबाइल टेक्निकल से संबंधित अन्य वीडियोस के लिए हम समय समय पर नई नई अपडेट लेकर आते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यहाँ पर मृतक के पिता का आधार नंबर हो तो डाल देना है, अन्यथा ये कंपलसरी नहीं है। दोस्तों मैरिज सर्टिफिकेट कैसे बनाना है उसका वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर मृतक की माता का नाम इंग्लिश में डाल देंगे।
और आधार नंबर है तो ठीक है, नहीं तो कम खाली छोड़ देंगे। यहाँ पर मृतक के पति और पत्नी का नाम हिंदी में दर्ज करना है। जो भी मृतक के पति है तो यहाँ पर नाम दर्ज करना है, अगर शादीशुदा नहीं है तो इसे खाली छोड़ देना है। और यहाँ पर हिंदी इंग्लिश में दोनों में दोनों दोस्तों ये अगर आप हिंदी सेलेक्ट करोगे सिर्फ हिंदी तो आपको सिर्फ हिंदी में ही ये फॉर्मेट पढ़ना होगा। यहाँ पर पति पत्नी का आधार नंबर वैसे तो अनिवार्य है, लेकिन हो तो डाल देना है, नहीं अन्यथा नहीं डालना है। लेकिन ज़्यादातर जो केस होते हैं जो पुराने हैं तो उनमें डालना अनिवार्य है। यहाँ पर मृतक के पति पत्नी की आयु को वर्षों में डाल देंगे, सिक्सटी वर्ष में डाल दिए हैं। और यहाँ पर मृतक की पति पत्नी का संपर्क विवरण, यहाँ पर आपको दोस्तों मोबाइल नंबर दर्ज करने हैं, जो भी उनके मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर डाल देंगे, संपर्क सूत्र। और दोस्तों यहाँ पर गांव है तो गांव सेलेक्ट रहने देंगे और यहाँ से नीचे आप डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देंगे। यहाँ पर आपकी पंचायत समिति सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से आप पंचायत या रजिस्ट्रार जो भी आपकी ग्राम पंचायत है उसको सेलेक्ट करेंगे, जहाँ से आपको अप्रूव किया जाएगा, आपका death claim death certificate approve किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको गांव कौन सा है गांव सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर नेक्स्ट पर बटन पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको जो भी त्रुटि हो, अगर आपका रेवेन्यू विलेज डाला था तो यहाँ पर रेवेन्यू विलेज ही शो होएगा, तो आपको जिस भी बाड़िया या डाणी में रहते हो तो वो यहाँ पर आगे सुधार कर सकते हो। यहाँ पर नीचे इंग्लिश में भी आपको सुधार कर देना है। दोस्तों मैं यहाँ पर सुधार कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर स्थायी पता अगर सेम है तो आप इसे हाँ करेंगे, अगर सेम नहीं है तो आप इसे ना करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हाँ कर देंगे। और यहाँ पर मृतक मृत्यु का समय पता हिंदी में, यहाँ पर दोस्तों मृतक की आयु डालनी है, यानी जो भी जिसका भी आप मृत्यु सर्टिफिकेट बना रहे हैं उसको कितने वर्ष का था तो उसकी आयु डाल देंगे। यहाँ पर उसके पिन कोड डाल देंगे। यहाँ पर दोस्तों वही मोबाइल नंबर दर्ज करना है जिस पर ये अभी अभी भी ओटीपी जाएगा, सबमिट करोगे तब, और जब आपको डाउनलोड करेंगे तो भी उसी नंबर पर ओटीपी जाएगा, उसी की ज़रूरत पड़ेगी। अगर मृत्यु का स्थान संस्थागत है तो दोस्तों आप वहाँ पर हॉस्पिटल का नाम डाल देंगे जो भी है। जो अगर संस्थागत नहीं है, उसकी मृत्यु घर पे ही हुई है, तो आपको इस पते को कॉपी करके हिंदी इंग्लिश में दोनों में कॉपी करके वहाँ पर आप गैर संस्थागत के यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में दोनों जगह दर्ज कर देना है। दोस्तों यहाँ पर नीचे दिया गया है इतला देने वाले का नाम, यानी जो भी ये सूचना दे रहा है, जो भी ये सूचना दे रहा है, यानी जिसको भी ये मृत्यु प्रमाण चाहिए तो उसका यहाँ पर नाम दर्ज करना है। जो भी आवेदन करता है, बेटा हो सकता है या पिता भी हो सकता है या पत्नी भी हो सकती है, जो भी है जो यहाँ पर उसका नाम दर्ज करेंगे।
और यहाँ पर इतने इतला देने वाले का पता, जो भी उसका पता है, पता यहाँ पर डाल देंगे। और उसके आधार नंबर यहाँ पर अनिवार्य है दोस्तों, उसका आधार नंबर देना बहुत ही अति आवश्यक है, अन्यथा ये आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा। तो यहाँ पर आधार नंबर वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पर मैं आधार नंबर दर्ज कर दिया है और यहाँ पर सूचना की तारीख यानी या देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर आधार नंबर वेरीफाई हो रहा है, वेरीफाई हो चुका है और मैंने सूचना की दिनांक भी यहाँ पर डाल दी है। दोस्तों अब आपको वापस यहाँ से ऊपर आ जाना है और यहाँ पर और यहाँ पर राज्य का नाम सेलेक्ट करना है। आप कौन से राज्य से हैं, तो मैं यहाँ पर राजस्थान, और यहाँ से आपका अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देना है। और यहाँ पर मृतक का व्यवसाय यानी मृतक क्या काम करता था, तो आप जो भी काम करता है उचित समझे वो डाल सकते हैं, नहीं तो अक्रम का डाल सकते हैं। दोस्तों यहाँ मृतक के मृत्यु के पूर्व किया गया चिकित्सीय उपचार, अगर कोई चिकित्सा उपचार नहीं किया है, घर पे हुआ है, तो आप अपने हिसाब से यहाँ से सेलेक्ट कर देंगे। क्या मृत्यु का धूम्रपान वो जो भी करता था, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं डालना, कोई बीमारी थी तो नहीं, आप यहाँ पर खाली छोड़ेंगे तो भी चलेगा, अगर कॉलम पूर्ति करते हैं तो भी चलेगा। यहाँ पर ये दोस्तों दिया गया है या हृदयघात से हुआ है, बुखार से हुआ है, वृद्धावस्था से हुआ है, तो आपको जो भी यहाँ पर जो भी आपको डालना है वो आप डाल सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर क्या धूम्रपान का अभ्यासिक था, तो यहाँ पर आप अपनी इच्छा अनुसार कुछ भी डाल सकते हैं, अन्यथा इसे नहीं डालेंगे तो भी चलेगा दोस्तों। तो यहाँ पर कुछ ना कुछ ज़्यादातर मामलों में नहीं है। यहाँ पर क्या मदिरापान करता था, तो अपन यहाँ पर खाली रहने देंगे। और ये जो कैप्चा कोड दिख रहा है दोस्तों, ये यहाँ पर सेम टू सेम यहाँ पर कॉपी कर देना है, डाल देना है और यहाँ पर एंड में सबमिट बटन पर क्लिक करें। तो आपके सामने ये पूछ रहा है कि मृतक के निवास के नगर या गांव का नाम। दोस्तों ये अपन ने पीछे छोड़ दिया था, इसलिए हमें वापस यहाँ पर आना पड़ा। अब आपको सबमिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये आप फाइल पूरी खुल के आ जाएगी। अगर आप इसे एडिट करना चाहते हैं तो एडिट, एडिट कर दें, नहीं तो सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ से लोडिंग हो रहा है और सेंडिंग ओटीपी यानी ओटीपी आपको भेज दिया गया है। जो भी आपने अभी मोबाइल नंबर दर्ज किया था उस मोबाइल नंबर पर आपके एक ओटीपी मिला है, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना होगा। हम ओटीपी का वेट करते हैं। दोस्तों हमारे पास ओटीपी आ गया है, हम इसे ओटीपी यहाँ दर्ज कर देंगे और वेरीफाई बटन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों अगर आपके पास नहीं आता है तो रिसेंड ओटीपी के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके पास दोबारा से ओटीपी भेज दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जो ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा और जो भी रेफरेंस नंबर आएगा उसका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है।
और दोस्तों वैसे आपको जो मोबाइल नंबर एकदम करेक्ट डालना है ताकि रजिस्ट्रार भी आपको कॉल करके जो भी आवश्यक दस्तावेज़ है वो आपसे मांग सके और आपका मृत्यु प्रमाण पत्र अप्रूव कर सके। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।